गांव वालों को मेरी सच्चाई बताने से पहले तुम जिंदा रहोगी तब ना अम्मा। तुम्हें बाहर जाने से पहले मेरे चाकू का सामना करना होगा।
इतना बोलते ही रघु अपनी धारदार चाकू निकालकर दादी अम्मा को मारने लगता, जिससे दादी अम्मा वहीं अपने प्राण त्याग देती। फिर तुरंत रघु घबराते हुए वहां से भाग जाता। फिर कुछ दिन बाद राजू और रानी अपने छुट्टियों में खेलने के लिए गांव के बगीचे की तरफ जा रहे होते। वो वह जाते और खेल ही रहे होते हैं कि वह अचानक से एक भूतनी आती और बोलती,
आज मेरा सपना पूरा होगा। मैं आज अपना बदला पूरा कर पाऊंगी। काफी दिनों से मुझे एक बच्ची की शरीर चाहिए थी जिसके अंदर मैं समा सकूं और उस रघु को उसके किए की सजा देकर गांव वालों को सारी सच्चाई बता सकूं।
इतना बोलकर ये भूतनी यहां से गायब होकर रानी के शरीर में समाकर उसको अपने बस में कर लेती।
राजू, घर चलो बेटा, बहुत खेल लिए, अब आराम भी करो।
ये तुम्हें क्या हुआ? अभी अभी तो खेलने आए हैं और तुम मुझे बेटा क्यों बोल रही हो?
तुम बहुत बोलते हो, जल्दी घर चलो, नहीं तो गाल में दो तमाचा खींच कर दूंगी।
ये तुम्हें क्या हो गया है रानी? तुमने आज तक मुझसे ऐसा कभी बात नहीं किया। और ये तुम्हारे आंख को क्या हुआ? ये अजीब हरकतें और बातें क्यों कर रही हो?
अब तुम एक शब्द और भी बोले तो मैं तुम्हारा यही खून पी जाऊंगी। चुपचाप घर चलो।
इतना सुनते ही राजू पूरा घबरा जाता और ये दोनों घर की ओर जाने लगते। राजू जैसे ही घर पहुंचता, ये भागते हुए अपने पापा के पास जाता और रानी की अजीब हरकतों के बारे में बताता। क्या रानी अचानक से खेलते खेलते अजीब हरकतें करने लगी और तुमसे ऐसी बात कर रही थी। मुझे भी शक हो रहा है, राजू जरूर उसे कुछ हुआ है, क्योंकि हमारी रानी कभी ऐसी नहीं थी।
हाँ पापा, मुझे ऐसा लगा जैसे अचानक से उसके अंदर किसी भूतनी का साया आ गया हो या कोई रानी पर कोई टोटका कर दिया हो। हमें जल्दी ही किसी तांत्रिक से मिलना चाहिए।
हाँ बेटा, मैं एक तांत्रिक को जानता हूं, मुझे यकीन है वो इस मामले में हमारी मदद जरूर करेंगे। इतना बोलकर ये दोनों तांत्रिक के पास उससे मिलने के लिए जाने लगते।
रानी कोई आम बच्ची नहीं है, उस पर एक भूतनी का साया आया है और वो भूतनी और कोई नहीं, तुम्हारी दादी अम्मा है, जिसका कुछ दिन पहले किसी ने खून कर दिया था।